हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 26 जुलाई 2023 और the Hindu newspaper analysis में आपका स्वागत है। आज की जितनी भी इम्पोर्टेंट न्यूज़ और एडिटोरियल होंगे वो इस वीडियो के थ्रू डिस्कस करेंगे। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट पेज की इम्पोर्टेंट न्यूज़ के साथ और फर्स्ट पेज पे अगेन पार्लियामेंट का जो मानसून सेशन उसी के बारे में डिस्कस किया गया है। और इस पार्लियामेंट के मानसून सेशन के बारे में हमने पहले भी कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें डिस्कस करी थी और इसी इम्पोर्टेंट डिस्कशन में एक टॉपिक यहाँ पर डिस्कस किया गया कि ओपोजिशन पॉलिटिकल पार्टी जो है प्लान कर रही है कि एक नो ट्रस्ट मोशन जो है वो आ, इस गवर्नमेंट के अगेंस्ट लाया जाए। No trust motion, no confidence motion दोनों सिमिलर ही है। इसका क्या मायने होते हैं और क्या कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं डिफाइन किया गया, तो थोड़ा सा इसके बारे में पढ़ेंगे। देखो, नो ट्रस्ट मोशन या नो कॉन्फिडेंस मोशन का मतलब होता है कि पार्लियामेंट में स्पेशली लोकसभा के अंदर जो है सरकार की मेजोरिटी को चेक करना कि सरकार के फेवर में कॉन्फिडेंस है या नहीं है। इसको लेकर हालांकि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में बहुत ज़्यादा क्लेरिफिकेशन नहीं है, क्योंकि नो कॉन्फिडेंस मोशन या नो ट्रस्ट मोशन केवल लोकसभा में लाया जा सकता है, क्योंकि सरकार लोकसभा में मेंबर से ही बनती है और लोकसभा में ही ये रेजोल्यूशन लेकर आया जाता है। क्योंकि ये कॉन्स्टिट्यूशन में कोई कहीं डिफाइन नहीं है, तो लोकसभा के जो प्रोसीजर रूल होते हैं उसके अंदर ये डिफाइन किया गया है नो ट्रस्ट मोशन या नो कॉन्फिडेंस मोशन के बारे में। इसको लेकर एक 50 मेंबर्स का एक रेजोल्यूशन होता है, स्पीकर को लिख कर देते हैं, फिर वोटिंग होती है। अगर ये पास हो जाता है नो ट्रस्ट मोशन या नो कॉन्फिडेंस मोशन, तो इसका सीधा सीधा मतलब होता है सरकार को रिज़ाइन करना पड़ेगा। जैसे आपने कभी पढ़ा हो बजट के बारे में भी सेम होता है, बजट का पास होना बहुत ज़रूरी होता है। अगर बजट पास नहीं होता है तो वो सरकार का रेजिग्नेशन समझा जाएगा, यानी सरकार को रिजाइन करना पड़ेगा। ये एक तरीके से सरकार की मेजोरिटी टेस्ट करने का एक तरीका भी है, है ना। इस तरह कई सारे जो कॉन्स्टिट्यूशनल terms हैं या पार्लियामेंट्री terms जो है आपको देखने को मिलेंगे, सारी की सारी बहुत इंपॉर्टेंट और रेलेवेंट है। आगे बढ़ेंगे, इसके बाद राइट हैंड साइड में एक न्यूज़ आपको देखने को मिलेगी, वो थी आ, इंडिया और चाइना के बायलैटरल रिलेशन के। थोड़ा सा इसको जूम कर देते ताकि आपको पढ़ने में ये आ, आसान हो जाए। तो सबसे पहले बताया गया चाइना ने कि जब इससे पहले जी ट्वेंटी की समिट हुई थी, इस बार तो इंडिया में हो रही, उससे पहले इंडोनेशिया की जो सिटी है बाली, वहाँ पर हुई थी। और इसमें चाइना ने क्लेम किया कि इंडिया और चाइना के बीच में बहुत सारे इश्यूज़ पर एक कंसेंसस या सहमति बनी है, तो इसी को लेकर डिस्कस किया गया है। और ये पहली बार है कि दोनों साइड में से किसी ने एक तरीके से इस कन्वर्सेशन के बारे में डिस्कस किया गया। बेसिकली आ, क्योंकि दोनों कंट्री जी ट्वेंटी का पार्ट है, तो साइड लाइन में एक मीटिंग हुई थी, उसके बारे में डिस्कस किया गया। हालांकि जो मेजर इश्यूज़ होते हैं, जो साइड लाइन समिट होती है कि एक ग्लोबल समिट हो रही है, कोई इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन की मीटिंग हो रही है, उसमें साइड में मिलने से वो चीज़ें सॉर्ट आउट नहीं होती है मेजर इश्यूज़ के बारे में जहाँ तक बात है। चाइना ने कहा कि कंसेंसस बन गया था, यानी बहुत सारी चीज़ें सॉर्ट आउट हो गई थी और ये क्लेम किया है चाइना की फॉरेन मिनिस्ट्री ने। इसके अलावा इस टाइम पे एक इम्पोर्टेंट इनिशिएटिव हुआ है क्योंकि ब्रिक्स 2023 की समिट इस बार एक तरीके से होगी साउथ अफ्रीका के अंदर। भारत में दो इंपॉर्टेंट समिट होनी है, एक तो एस सी ओ की हो चुकी है शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की वर्चुअली, और सेकंड जो है जी ट्वेंटी की होने वाली है। रिसेंट में जोहान्सबर्ग के अंदर बेसिकली एन एस एस की मीटिंग थी, उस दौरान ये बोला गया और इंडियन स्टेटमेंट में क्लियर ये बताया गया कि ये जो क्लेम है उसके बारे में कोई रेफरेंस नहीं दिया गया है और इंडिया ने बहुत क्लियरली कहा है कि जब तक बॉर्डर डिस्प्यूट जो है वो सॉर्ट आउट नहीं होगा पॉलिटिकल रेजोल्यूशन नहीं होने वाला। यानी पॉलिटिकल या फिर अगर आप देखेंगे दूसरे जो बायलैटरल रिलेशन है उसमें बहुत ज़्यादा मूवमेंट नहीं होने वाली है जब तक आप बॉर्डर डिस्प्यूट को या आ, एक तरीके से ईस्टर्न लद्दाख पर या एल ए सी पर जो इश्यूज़ है उसको सॉर्ट आउट नहीं करेंगे। काफ़ी इश्यूज़ जो है वो सॉर्ट हो चुके हैं, लेकिन अभी भी कुछ फ्रैक्शन, कुछ पॉइंट पेंडिंग है जिनमें इंडिया और चाइना दोनों के लिए चैलेंजिंग है। इसको लेकर तीन तरीके से बात हो रही है, एक मिलिट्री चैनल्स के थ्रू, डिप्लोमेटिक और हाईएस्ट है पॉलिटिकल चैनल्स, यानी गवर्नमेंट या कह सकते हैं भारत के प्राइम मिनिस्टर और चाइना के जब प्रेसिडेंट बात करेंगे तो हाईएस्ट, उससे ज़्यादा ऊपर कुछ भी नहीं है। इसके अलावा मणिपुर के अंदर इंटरनेट को थोड़ा सा रिलीज़ किया गया है, ये कुछ चीज़ें, हालांकि बहुत ज़्यादा कंडीशन लगाई गई है कि वाईफाई और वीपीएन यूज़ जो है वो बैन होगा, आ, सारी सोशल मीडिया एप्लीकेशन आपको डिलीट करनी पड़ेगी। तो ये किस तरह का इंटरनेट है ये थोड़ा अलग है, लेकिन इंटरनेट यहाँ पर बैन कर दिया गया है। इसके अलावा यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग घटनाक्रम हुआ चाइना के अंदर। बेसिकली चाइना के जो नए नए फॉरेन मिनिस्टर बने थे किंग गांग, उनको हटा दिया गया है। पहले तो ये एक महीने से गायब है, पता ही नहीं कहाँ चले गए थे। इसके अलावा इससे पहले जो फॉरेन मिनिस्टर थे वांग यी, उनको वापस कहा गया कि आप ही संभालिए, इनके बस की बात नहीं है। आ, चाइना के अंदर क्या होता है कि बहुत ज़्यादा ऐसे लोग होते हैं, जैसे कोई सेलिब्रिटी हो गया, बिजनेसमैन है या इस तरह का कोई पॉलिटिशियन है जिसको सरकार को लगता है कि ये बंदा ठीक नहीं है, तो उसको क्या करते हैं वो सडनली गायब हो जाते हैं, फिर एक दो महीने बाद वो दिखते हैं। तो फ़िलहाल वो पता नहीं है कहाँ पर। इसके अलावा इन्होंने चेंज करा कि भाई ये आ, सारी चीज़ें हैं, हालांकि स्पेकुलेशन बताया गया कि ये हेल्थ इश्यूज़ है, पॉलिटिकल इश्यूज़ है या इनका कोई पर्सनल इश्यूज़ है, जो भी हो, लेकिन ये फ़िलहाल वापस इनको वांग यी को जो सत्तर साल के हो चुके हैं फिर से उनको आ, मेंबर बना दिया गया या एक तरीके से फॉरेन मिनिस्टर बनाया गया चाइना में। आने वाले टाइम में जब इंडिया और चाइना को लेकर कोई बायलैटरल समिट होगी तो उसमें आपको देखने को मिल सकते हैं। और पॉसिबिलिटी है कि जब ब्रिक्स की समिट होगी तो उस दौरान भी ये प्रेजेंट रह सकते हैं। हो सकता है कि चाइनीज़ प्रेसिडेंट भी वहाँ पर जाए, इंडिया के प्राइम मिनिस्टर पॉसिबल है जोहान्सबर्ग समिट के अंदर जाए, तो इस तरह की पॉसिबिलिटी जो है वो आपको देखने को मिलेगी। इसके अलावा नेक्स्ट पेज पे दिल्ली की स्टेट न्यूज़ है, तो वो तो रेलेवेंट है नहीं आ, हमारे लिए। और कंटिन्यू चलते हैं, जो इम्पोर्टेंट अगर लगेगा कोई चीज़ें तो वो हम ज़रूर उसको देखेंगे। फॉर एग्जांपल कुछ चीज़ें आती हैं, जैसे मणिपुर में हम ये देख रहे हैं कि जो वॉयलेंस का एक बेस बना था कि वॉयलेंस जो हो रही है उसमें एक रीज़न था कि वहाँ की हाई कोर्ट ने डायरेक्शन दिया कि मेती कम्युनिटी को शेड्यूल ट्राइब के अंदर जो है वो इंसर्ट किया जाए। तो अब बेसिकली क्या हो रहा है कि रेशन में कुछ ऐसी कम्युनिटी है, जैसे जम्मू के अंदर जो कम्युनिटी है उनका ये मानना कि अगर शेड्यूल ट्राइब के अंदर और अपर कास्ट को इंक्लूड किया जाएगा एस सी एस टी के अंदर, तो उनको जो रिजर्वेशन के बेनिफिट है उसमें कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है, कहीं ना कहीं चैलेंजिंग है। तो यहाँ पर बहुत सारे लीडर जो है अपर कास्ट को शेड्यूल कास्ट में एंटर करने के लिए या कुछ ऐसी कम्युनिटी को जो पहले अपर कास्ट में थी अगर वह एस सी के अंदर शामिल होगी तो उनके जो राइट्स है वो कहीं ना कहीं जो उनको एक अपॉर्चुनिटी मिलती है उसको, उसको कहीं ना कहीं चैलेंज करते हैं। एडिटोरियल एंड में पढ़ेंगे और एडिटोरियल के बाद अगर हम देखते हैं जो नेक्स्ट पेज आता है वो आता है टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट का पेज। इसमें कुछ छोटी छोटी न्यूज़ आपको फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन मिलेगी कि इंडिया के फार्मास्यूटिकल ग्रोथ कितनी रही और इंडिया की पॉपुलेशन के बारे में बताया गया कि 1 जुलाई 2023 तक हम लोगों की पॉपुलेशन 139 है। डेटा बताया गया कि सीवर और सेप्टिक टैंक में जो क्लीन करते वक्त जो है लगभग तीन सौ उनतालीस लोगों की डेथ हुई है और 2023 में अब तक 9 लोगों की हुई है। सबसे ज़्यादा 2022 में 66 लोग जो उसमें मारे गए हैं। एवरेज कॉस्ट क्या है डेटा ब्रीच की, वो 17.9 करोड़, इस तरह की चीज़ें बताएगी। और फिशिंग या फिशिंग इन द सेंस कि आपको ऐसे ईमेल भेजे जाएंगे और उसके बाद जब आप क्लिक करते हैं तो आपकी पर्सनल डिटेल को जो चोरी किया जाता है वो फिशिंग का एक इम्पैक्ट है। इसके अलावा जो टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट में मेन टॉपिक डिस्कस किया गया है हिमाचल फ्लड के बारे में कि क्या ये मैन मेड डिजास्टर था। हम लोग जनरली डिस्कस कर रहे हैं कि हिमाचल प्रदेश या उसके बाद इसका इम्पैक्ट पड़ा पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, यूपी, उत्तराखंड का कुछ एरिया हो सकता है। तो क्या ये जो फ्लड है ये केवल क्या क्लाइमेट चेंज को हम लोग दोष दे देंगे, क्लाइमेट चेंज ने बना दिया उसकी वजह से फ्लड आ गई? नहीं, इसके पीछे एंथ्रोपोजेनिक या फिर मैन मेड यानी पूरी तरीके से मैन भी रिस्पॉन्सिबल है, हम लोग रिस्पॉन्सिबल है इस तरह की एक्टिविटी के लिए, इस तरह की घटनाओं के लिए। और डेवलपमेंट मॉडल जो है उसको क्या रीलुक करने की ज़रूरत है, क्या जो डैम्स जो है वो बनाए जा रहे हैं उसका तरीका बदलना चाहिए, क्या क्रॉप पैटर्न को चेंज करना चाहिए, और क्या जो टूरिज़्म के लिए हम लोग क्या कर रहे हैं, जैसे माउंटेन एरिया जो बहुत वल्नरेबल है वहाँ पर अगर आप देखें कोई आ, होटल बना दिया, कोई रिजॉर्ट बना दिया तो वो बहुत वल्नरेबल है। और जब भी हल्का सा क्रैक्स आ जाते हैं या कोई लैंडस्लाइड होती है तो वो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक होती है। तो यहाँ पर ये एनालिसिस किया गया कि भाई फ्लैश फ्लड जो हुई, यानी जिस तरीके से वहाँ पर बाढ़ आई उसने बहुत ज़्यादा डैमेज क्रिएट किया है। हिमाचल प्रदेश में लगभग डेढ़ सौ लोगों की डेथ हुई है और एस्टिमेट किया गया कि दस हज़ार करोड़ रुपए का नुकसान यहाँ पर हुआ है। इसके अलावा मेन रीज़न क्या है कि फ्लड के बारे में बताया गया कि जो अनकंट्रोल्ड कंस्ट्रक्शन है इन हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट तो लग रहे हैं लेकिन वो प्रॉपर कंट्रोल नहीं हो रहे हैं। इसी तरीके से हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट के जो ट्रांसफॉर्मेशन है वो माउंटेन रिवर को स्ट्रीम में बदल रहा है। कमीशन होना चाहिए जो इंक्वायरी करे कि मेजर स्टेक होल्डर कौन होना चाहिए, लोग होने चाहिए, लोगों से डिस्कशन होना चाहिए, पॉलिसी फ्रेमवर्क फेलियर होने पर क्या इम्पैक्ट होगा, और जब भी कोई प्रोजेक्ट बने उसमें एनवायरनमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट को प्रॉपरली एनालिसिस किया जाए कि ये प्रोजेक्ट जो है कितना ज़्यादा चैलेंजिंग होगा इस तरह की चीज़ों को लेकर। यानी केवल आप ये बोल देंगे कि ठीक है ये एनवायरनमेंट की वजह से या नेचुरली क्लाइमेट चेंज या ग्लोबल वार्मिंग की वजह से जो शिफ्टिंग हो रहा है मानसून के पैटर्न में, केवल उसका इम्पैक्ट नहीं है, ये इम्पैक्ट है एंथ्रोपोजेनिक या मैन मेड जो एक्टिविटीज़ हुई उनका भी। यानी हमने जिस तरीके से कंस्ट्रक्शन किया है और उस एरिया में जहाँ पर वल्नरेबल है, यानी अगर आप माउंटेन के बीचों बीच रोड बना देंगे, हालांकि डेवलपमेंट ज़रूरी है बट मेक श्योर कि डेवलपमेंट में आप उन एरिया को डैमेज ना करें या एनवायरनमेंट को इतना डैमेज ना करें कि एनवायरनमेंट जो है वो आपको डैमेज करना शुरू कर दे, तो वो चीज़ें नहीं होनी चाहिए। इसके बाद अगर हम बात करते हैं पेज नंबर टेन पर, तो पेज नंबर टेन पर भी कोई पर्टिकुलर न्यूज़ आपको देखने को नहीं मिलेगी जो एग्ज़ाम से बहुत ज़्यादा रेलेवेंट हो या फिर एक तरीके से आ, इसके बाद जो नेक्स्ट पेज है उस पर बेसिकली कवर किया गया पेज नंबर इलेवन पर इलेवन पर कि जो पार्लियामेंट का तो सेशन चल नहीं रहा है, प्रॉपरली नहीं चल रहा है, बार बार डिस्टर्ब हो रहा है। लेकिन मैंने एक चीज़ बताई थी कि जब इस तरह की चीज़ें होती तो क्या होगा, किसी बिल पर कोई अमेंडमेंट हो रहा है उस पर डिस्कशन प्रॉपरली नहीं होगा और वो पास हो जाएंगे। फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें तो लोकसभा ने एक बिल पास कर दिया, बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी बिल। इसके इश्यूज़ को काफ़ी क्रिटिसिज्म भी किया जाता है, लेकिन जब डिस्कशन नहीं होगा तो बिना ही डिस्कशन के बिल पास होता है। तो पार्लियामेंट्री जो प्रोविज़न होने चाहिए, क्योंकि देखो आपका सरकार के प्रति विरोध होगा बट विरोध करने का जो तरीका है वो आपको इंश्योर करना पड़ेगा कि ऐसा ना हो कि सरकार को ये क्लीन चिट मिल जाए कि भाई आप पास करें बिल धड़ाधड़ ऐसे, राइट। जैसे राज्यसभा में विरोध किया वॉकआउट करके, वॉकआउट करना आपका काम था, सरकार वहाँ पर है, उनके एमपी वहाँ पर है, कोई बिल आए और पास हो जाएगा, आप कुछ नहीं कर सकते। तो मेक श्योर प्रॉपर डिस्कशन होना चाहिए। गवर्नमेंट और अपोजिशन दोनों की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि क्वेश्चन करें सरकार से, जवाब मांगे, बट जवाब सुने भी, ऐसे नहीं कि आप जो वो सेशन को ही बर्बाद कर रहे हैं, ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। लोकसभा ने एक बिल पास कर दिया जिसका नाम है बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी बिल। ये बेसिकली क्या होता है, जो आयुष प्रैक्टिनिस्ट है या जिसको आयुर्वेदिक आप बोल सकते हैं डॉक्टर्स या आयुर्वेदिक जो मेडिकल प्रैक्टिशनर हैं उनको रिलैक्सेशन देता है कि बायोलॉजिकल रिसोर्स को कलेक्ट करना, एसेस करने के लिए उनको बायोडाइवर्सिटी बोर्ड्स की ज़रूरत नहीं होगी। इसके अलावा इसका एम है कि जो बर्डन या इन्वेस्टमेंट या पेटेंट एप्लीकेशन प्रोसेस को जो वो सिंप्लीफाई करना है। एनवायरमेंटल ऑर्गेनाइजेशन का मानना है कि ये सारी चीज़ें क्या करता है, बायो पायरेसी करता है, यानी बायोलॉजिकल प्रोडक्ट की पायरेसी इन द सेंस चोरी ही करता है। और ये अमेंडमेंट जो है इंडस्ट्री के फेवर में है। इसके अलावा बहुत ज़्यादा इसमें क्लैरिटी नहीं है कि लोकल कम्युनिटी को क्या मिलेगा इससे, है ना। तो क्योंकि जो मोस्टली आयुष प्रोडक्ट होते हैं उसमें बड़ी संख्या में बेसिकली ट्राइबल पॉपुलेशन भी होती है, तो उनको क्या मिलने वाला है। इसके अलावा यहाँ पर एक लाइफ करके प्रोजेक्ट भी लॉन्च किया गया था जिसमें लीगल इनिशिएटिव जो फॉरेस्ट एंड एनवायरनमेंट के लिए है, तो उसके बारे में भी डिस्कस जो है वो किया गया। आयुष के अंदर आयुर्वेदा, योगा, नेचुरल नेचुरोपैथी, यूनानी, सिद्धा, होम्योपैथी, ये सारी चीज़ें जो है वो आती है। तो ये चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। इसके अलावा एक बिल पर डिबेट हुई जिसमें डीएनए बिल, जिसको बोला गया DNA technology use and application regulation bill 2019, उसको पार्लियामेंट ने विड्रॉ कर लिया था 2019 में। और इसको लेकर जब सवाल पूछा गया कि आपने विड्रॉ क्यों किया, जो अपोजिशन है ये वो ये बोल रहा है कि ये इसलिए बिल किया वापस लिया गया ताकि आ, क्योंकि कोई सेफगार्ड ने जो रिकमेंडेशन किए गए थे स्टैंडिंग कमेटी ने वो इसके अंदर इंक्लूड नहीं थे। लेकिन सरकार ने ये बोला है कि ये बिल हमने इसलिए वापस लिया था क्योंकि इसके बहुत सारे क्लोजेज जो है वो criminal procedure identification act ninety criminal procedure identification act 2022 में अमेंडमेंट के थ्रू इंक्लूड कर दिया गया था। क्रिमिनल प्रोसीजर वाला जो ये कानून है ये आई थिंक 1920 को अमेंडमेंट किया गया था, आई एम नॉट श्योर, ये करेक्शन कर लेना। और 2022 में इसमें अमेंडमेंट किया गया था और इसके अंदर बहुत सारी ऐसी चीज़ें इंक्लूड कर दी गई थी जो बेसिकली डीएनए टेक्नोलॉजी के बिल के अंदर, तो काफ़ी हद तक ये चीज़ें सही भी है। इसके अलावा अगर आप इस पेज पे देखेंगे तो कुछ और बिल पार्लियामेंट ने पास कर दिए हैं बिना कोई डिस्कशन के, जैसे छत्तीसगढ़ में शेड्यूल ट्राइब लिस्ट में कुछ ऐसे ट्राइब्स होते हैं जिनके नेम थोड़ा सा चेंजेस होते हैं, हिंदी इंग्लिश या लैंग्वेज का कोई इश्यूज हो सकता है, तो क्लैरिफिकेशन करने के लिए स्पेलिंग एरर ना हो तो उनको आ, एक तरीके से उपनाम बोल सकते हैं कि भाई अगर सिम, सिमिलर नेम है कि अगर एक ट्राइब का नेम जो है आ, कुछ वर्ड्स में चेंज है तो इसका मतलब ये नहीं कि वो अलग ट्राइब है, वो सिमिलर ही ट्राइब कंसिडर की जाए। इसके बाद multi state cooperative bill pass कर दिया गया एक तरीके से लोकसभा के द्वारा। Multi state cooperative society amendment bill 2023 जो इंट्रोड्यूस करता है रेगुलर इलेक्शन होंगे कोऑपरेटिव्स के अंदर, इसके बारे में, राइट। इसके अलावा ये बिल जो इंट्रोड्यूस किया गया था कोऑपरेटिव मिनिस्टर है अमित शाह के द्वारा, और इंडिपेंडेंट बॉडी होगी इलेक्शन कमीशन की तरह, और जो कोऑपरेटिव सोसाइटी के इलेक्शन करवाएगा, गवर्नमेंट इंटरफेरेंस को कम करेगा। तो देखो बिल पास हो रहे हैं, कोई डिस्कशन नहीं, कोई क्वेश्चनिंग नहीं, क्योंकि हाउस जो है वो एक तरीके से लॉकडाउन की सिचुएशन है, वहाँ पर कोई प्रॉपरली चीज़ें नहीं हो पा रही है। इसके अलावा मनरेगा के बारे में डेटा दिया गया कि 2022-23 में लगभग 5 करोड़ लोगों के नाम जो है वो मनरेगा से कटे हैं। इसके पीछे रीज़न क्या बताएगा वो भी पढ़ेंगे। 2022-23 में दो परसेंट डिलीटेशन बढ़ा है एज़ कंपेयर टू 2021-22। तो यहाँ पर सरकार के द्वारा जो जवाब दिया गया है तो उन्होंने दो चीज़ें बताई कि मेजर टेन रीज़न है जिसकी वजह से जो है वो आ, नाम जो है कटे हैं बेसिकली। और इसमें अगर हम बात करते हैं एक तो इनकरेक्ट जॉब कार्ड है, फेक अप्लीकेंट है, डुप्लीकेट अप्लीकेंट है, फैमिली शिफ्टेड पर्सन शिफ्टेड हो गया या फिर आ, नया फैमिली में कहीं ना कहीं शिफ्ट हो गया, सिंगल पर्सन है जॉब कार्ड के अंदर या एक्सपायर हो गया है, काम करने के लिए तैयार नहीं है, पर्सन एक्सपायर्ड हो गया है, पंचायत एग्जिस्ट नहीं करती, विलेज जो अर्बन में चेंज हो गया, वो सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। और ये रेगुलर एक्सरसाइज स्टेट के द्वारा की जाती है। आधार कार्ड से लिंक करने के बारे में डिस्कस लगातार है कि आधार बेस्ड पेमेंट सिस्टम होगा और उसके लिए टाइम बढ़ाया गया है। थर्टी फोर स्टेट और यूनियन टेरिटरी जो है उसको कहीं ना कहीं एक्सरसाइज करती है और इसमें नंबर ऑफ जो डिलीटेशन है वो सबसे ज़्यादा इंक्रीज हुआ तेलंगाना। उसके बाद अगर हम बात करें आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश, यहाँ पर जो डिलीटेशन है वो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिला है। इसके अलावा एक न्यूज़ ये भी आई थी कि वेस्ट बंगाल को जो पेमेंट होती है मनरेगा के थ्रू वो कहीं ना कहीं रोक दी गई थी और उसके पीछे वजह था जो प्रोसीजर है वो उन्होंने फॉलो नहीं किया था। तो ये सारी छोटी छोटी न्यूज़ आपको देखने को मिलेगी मनरेगा के कॉन्टेक्स्ट में। इसके बाद जम्मू एंड कश्मीर को लेकर एक बिल जो है गवर्नमेंट इंट्रोड्यूस कर रही है और इसका नाम होगा Jammu and Kashmir reorganisation amendment bill 2023। इसमें होगा क्या कि जो कश्मीरी पंडित है उनको और एक जो पाकिस्तानी ऑक्यूपाइड कश्मीर से इंडिया में एंट्री कर रहा है या उसको नॉमिनेट किया जाएगा बेसिकली। अब अपोजिशन पॉलिटिकल पार्टी ये बोल रही है कि ये पॉलिटिकल एजेंडाज के थ्रू है, तो ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। देखो ऐसे तो पार्लियामेंट में हर पार्लियामेंट्री सेशन में कम से कम 20, 30, 25 बिल आते होंगे, उसमें बदलाव किए जाते होंगे, नए बिल पुराने बिल को अमेंडमेंट करना, आ, ये सारी चीज़ें हैं। बट मेजर होते हैं कुछ ही, जैसे अगर आप देखेंगे तो इस बार जो मेजर एक इंट्रोड्यूस किया जा सकता है, ऐसी पॉसिबिलिटी है, जैसे यूसीसी के बारे में हो सकता है, अगर वो इंट्रोड्यूस होता है तो उसके बारे में डिस्कशन भी होगा और ज़्यादा डिबेट भी आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट पेज जो है वो है वर्ल्ड अफेयर बेसिकली, और दुनिया में इस टाइम पे क्या चल रहा है, तो दुनिया में बहुत ज़्यादा चीज़ें चल नहीं रही है। तालिबान के बारे में डिस्कस किया गया, पढ़े ना पढ़े क्या ही इससे फ़र्क पड़ता है। तो अफ़गानिस्तान में बेसिकली जब से तालिबान की पावर आई है या तालिबान ने कैप्चर करी है पावर, ऐसा नहीं कि कोई वहीं इलेक्शन हुए थे, इन्होंने पावर कैप्चर करी। इन्होंने क्या किया कि बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्शन लगा दिया गया महिलाओं के ऊपर कि स्कूल में नहीं जा सकती, कॉलेज में नहीं जा सकती, बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्शन लगा दिया गया। फिर थोड़ा बहुत जो काम करती थी, जैसे तालिबान में सलून इनके लिए एक इम्पोर्टेंट प्लेस बना था इकोनॉमी का या कुछ पैसे जनरेट करने का। तो तालिबान ने कम्प्लीटली बैन कर दिया है कि कोई भी महिला पब्लिक स्पेस के अंदर नहीं रहेगी। तो ये किस तरह का डेवलपमेंट है मुझे समझ से परे है, और इतना ज़्यादा रिस्ट्रिक्शन जो है इम्पोज किया गया जिसका इम्पैक्ट इन फ्यूचर जो है वो देखने को मिल सकता है। इसके अलावा चाइना और रशिया ने नॉर्थ कोरिया के अंदर डेलीगेट भेजे हैं कि चलो चाय पानी पीते हैं, बढ़िया काम कर रहे हो, ये सारी चीज़ें। और नॉर्थ कोरिया के सामने अगर हम बात करें, जापान, सियोल और जो यूएस है उनका एक कंसर्न है। इसके अलावा वाशिंग यूएस के साथ जो इनका न्यूक्लियर टेंशन्स को लेकर ये इश्यूज़ है वो लगातार देखने को मिलता है। रशिया और चाइना के तो पहले से बहुत अच्छे रिलेशन नॉर्थ कोरिया के साथ। इंडिया और नॉर्थ कोरिया के अगर आप बायलेटरल रिलेशन को सर्च करेंगे तो बहुत ज़्यादा ना तो हमारे बहुत अच्छे हैं ना बहुत ज़्यादा ख़राब है। India generally north sorry North Korea generally India के बारे में कोई नेगेटिव स्टेटमेंट नहीं देता। और नॉर्थ कोरिया को हमने कई बार ह्यूमैनिटेरियन एड दिया, जैसे गेहूं सप्लाई किया गया। तो इंडिया और नॉर्थ कोरिया इस तरह के रिलेशन आप सर्च करना गूगल पर तो काफ़ी चीज़ें आपको देखने को मिल सकती है। इसके बाद पेज नंबर 14 पे अगर हम बात करते हैं तो Central Bureau of Indirect Taxes and Custom के द्वारा एक जानकारी दी गई कि भाई जीएसटी के nine thousand three hundred fake GST account count किए गए, ग्यारह हज़ार करोड़ रुपए का इवेजन जो हुआ है उसको इन्होंने डिटेक्ट किया और बहुत सारे फर्म को जो है वो सस्पेंड कर दिया गया है। ये तो बेसिक सी चीज़ें हैं। अब बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ के साथ। इन्फ्लेशन जो है छः परसेंट के आसपास बढ़ सकता है, ये तरीके से एनालिसिस किया गया है डीबीएस बैंक के द्वारा। और इनका ये मानना है कि जिस तरीके से अभी जुलाई महीने में फूड और वेजिटेबल्स प्राइस में जो इंक्रीज देखने को मिला, इसका इम्पैक्ट हो सकता है कि आने वाले टाइम में हम देखेंगे कि जब जो टारगेट सेट किया गया है RBI के द्वारा 5.1 परसेंट का एस्टिमेशन है इन्फ्लेशन का, वो ब्रीच हो सकता है, छः परसेंट तक जा सकता है, जो कि अपर टॉलरेंस लिमिट है, राइट। इसके बाद दो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, दोनों ही आईएमएफ से रिलेटेड है। पहला, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने जो ग्लोबल अगर हम बात करें इकोनॉमिक आउटलुक या वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक या एक दुनिया में किस तरह की ग्रोथ रेट हो सकती है, तो उस कॉन्टेक्स्ट में इंडिया की ग्रोथ रेट में 6.1 परसेंट एक तरीके से बोला, इसमें 0.2 परसेंट का इंक्रीमेंट है जो अप्रैल में प्रोजेक्शन आया था। और ये बताया गया कि इंडिया में ग्रोथ का जो प्रोजेक्शन है ये जितना एक्सपेक्ट किया जा रहा है उससे स्ट्रॉन्गर है, डोमेस्टिक इन्वेस्टमेंट जो है वो स्ट्रॉन्ग है और प्रिडिक्ट किया जा रहा है कि इंडिया की इकोनॉमी जो है वो 6.1 परसेंट के आसपास रह सकती है एज़ पर आईएमएफ। हालांकि इंडियन RBI के द्वारा जो प्रोजेक्शन दिया गया उसमें 6.5 परसेंट है, राइट। आईएमएफ ये भी मानता है कि ग्लोबल ग्रोथ एस्टिमेट में आ, के एक तरीके से और ज़्यादा रेजिलेंट होने की ज़रूरत है, अभी भी बहुत सारे रिस्क हैं और इस कॉन्टेक्स्ट में कहीं ना कहीं इम्पैक्ट पड़ता है ओवरऑल ग्रोथ पर, यानी वर्ल्ड इकोनॉमी की एक डिफरेंट ग्रोथ होगी, लेकिन मेजर इकोनॉमीज में इंडिया ने कई बार, अगर आप दुनिया की बड़ी इकोनॉमीज में ऑब्जर्व करते हैं तो हाईएस्ट ग्रोथ रेट में से एक हासिल करी है। इसके अलावा रिसेंट में इंडिया ने जो राइस इन एक तरीके से उसको एक्सपोर्ट पर रिस्ट्रिक्शन लगाया था, तो आईएमएफ ये बोल रहा है कि इससे पूरी दुनिया में इन्फ्लेशन बढ़ सकती है। जैसे रिसेंट में Black Sea Grain Initiative Russia Ukraine से पूरी दुनिया में अनाज सप्लाई होना था, उसमें रशिया ने कहा कि हम इसमें शामिल नहीं होंगे, तो उससे इम्पैक्ट पड़ा है। और 10 से 15% राइस की जो प्राइस है वो इंक्रीज हो सकती है एज़ पर आईएमएफ, ये बोला गया है। और इसका एक इन्होंने इम्पैक्ट बोला है कि पहले से क्योंकि फूड प्राइसेज में काफ़ी वोलेटाइल है, काफ़ी इंक्रीज देखने को मिला है और इसका फिर रिटेलिएट हो सकता है, यानी भारत ने बैन किया, दूसरी कंट्री को और फूड प्रोडक्ट को बैन कर देगी, तो ये उन कंट्री के लिए तो और ज़्यादा होता है जो काफ़ी हद तक इंपोर्ट पर डिपेंड करती है, यानी हार्मफुल है ये पूरे के पूरे सिनेरियो में। जैसे अगर आप देखेंगे राइस अगर हम एक्सपोर्ट नहीं करेंगे, हालांकि ये नॉन बासमती राइस है, जैसे गल्फ़ कंट्री में, गल्फ़ कंट्रीज़ में हम लोग राइस एक्सपोर्ट करते हैं, हालांकि उसमें भी अगर हम बात करें मोस्टली बासमती राइस की बहुत ज़्यादा डिमांड होती है क्योंकि उसकी क्वालिटी भी अच्छी होती है लेकिन थोड़ा महंगा होता है। तो नॉन बासमती राइस का कितना इम्पैक्ट पड़ेगा बैन करने का वो तो आने वाले टाइम में पता चलेगा। इसके बाद एडिटोरियल पार्ट को हम लोग कवर करेंगे। दो छोटे छोटे आर्टिकल है। पहला वेलकमिंग हैपनिंग करके एक तरीके से है कि आ, किस तरीके से ह्यूमन चैलेंज स्टडीज़ के बारे में बताया गया और क्या इसका इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म को और ज़्यादा रोबस्ट करने की रिक्वायरमेंट है या उसको इम्प्रूवमेंट करने की ज़रूरत है। सेकेंड आर्टिकल है इज़राइल के अंदर जो घटनाक्रम हो रहा है, इज़राइल में जो बिल इंट्रोड्यूस किया गया था, कानून बना जुडिशरी को लेकर, वो पढ़ेंगे थोड़ा सा। दोनों आर्टिकल ब्रीफ में पढ़ेंगे, हमारे पास समय भी थोड़ा कम ही है। यहाँ पर बात किया जा रहा है कि Indian Council of Medical Research की एक यूनिट है जिसमें बायो एथिक्स यूनिट है। उन्होंने क्या किया कि एक कंसेंस कंसेंसस पॉलिसी स्टेटमेंट, उन्होंने कहा कि कंट्रोल्ड ह्यूमन इन्फेक्शन स्टडी जो है वो की जाएगी और इसको लेकर जो है वो ह्यूमन चैलेंज स्टडीज़ को लेकर हेल्थी वॉलंटियर्स को इंटेंशनली एक्सपोज किया जाएगा डिजीज़ कॉजिंग माइक्रोब के साथ हाईली कंट्रोल्ड और मॉनिटर एनवायरनमेंट में, है ना। तो इस तरह की स्टडी कोई पहली बार नहीं है। 1900 के आसपास येलो फीवर के मामले में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर थी, तब मस्कीटो का एस्टेब्लिश किया गया था कि वो वायरस को ट्रांसमिट करें। टिपिकली इस तरह की जो चीज़ें हैं बहुत रेयर होती है क्योंकि फिर एथिकल कंसर्न इसमें जुड़े होते हैं। आ, ये स्टडी कितनी हेल्पफुल होगी तो आने वाले टाइम में पता चलेगा, लेकिन इस तरह की स्टडी से जो भी ट्रीटमेंट होता है, कोई डिजीज़ है उसके ट्रीटमेंट में कौन सी दवाइयाँ इंपॉर्टेंट है उसके बारे में काम किया जाता है। स्मॉल नंबर ऑफ वॉलंटियर होंगे, ऐसा नहीं कि पूरी दुनिया को आप इंक्लूड कर देंगे, लेकिन इससे इन्फेक्शन और डिजीज़ को एनालिसिस करने में हेल्प मिलेगी और एक्सीलरेट होगा मेडिकल इंटरवेंशन प्रोसेस के बारे में। जब हम वैक्सीन डेवलपमेंट के बारे में बात करते हैं तो ये सारी स्टडी केवल इनिशिएट नहीं होती, इसमें कई सारी चीज़ें भी देखी जाती है कि सेफ्टी, इम्यून रिस्पॉन्स क्या रहा है कैंडिडेट का जो वैक्सीन के मामले में, और अर्ली फेज में क्लिनिकल टेस्टिंग इंपॉर्टेंट है। हालांकि ह्यूमन चैलेंजिंग स्टडी जो है वो अल्टरनेटिव नहीं है कि फेज़ थ्री का एफिकेसी ट्रायल ना हो, ये हेल्प करता है कैंडिडेट्स को आ, या एक तरीके से जो क्लिनिकल ट्रायल्स होते हैं उस मामले में। इसके अलावा ह्यूमन चैलेंज स्टडी में रिक्वायर होता है कुछ वॉलंटियर्स की जो स्पीड अप करे डेवलपमेंट प्रोसेस के। पिछले पचास सालों में आ, इस तरह की स्टडीज़ पहले भी हुई है। और वैक्सीन डेवलपमेंट की अगर हम बात करते हैं, जैसे टाइफाइड और कोलेरा के मामले में वहाँ पर भी देखने को मिली। कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक में भी कुछ इस तरह की स्टडीज़ होती है। स्टडीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है वैक्सीन को डेवलपमेंट करने के लिए। आ, जब तक मान लेते हैं दवाई बनाई, ह्यूमन पर भी ट्रायल्स होंगे, और जब ह्यूमंस पर कोई ट्रायल्स होते हैं तो वो फिर एक, एक एथिकल सब्जेक्ट भी बनता है। एथिकल चैलेंजेस भी है जब भी आप इस तरह की चीज़ें करते हैं, क्योंकि हमारा सिस्टम उतना रोबस्ट नहीं है। तो जब तक लेबोरेटरी और इंस्टीट्यूशन या साइंटिस्ट इस तरह का कोई एक्सपर्ट तरीका ना अपनाए तो इस तरह की चीज़ें अवॉइड भी की जा सकती है। तो सेवरल क्लिनिकल ट्रायल जो है जिसमें Indian Council of Medical Research भी इन्वॉल्व है, तो एथिकल वायलेशन कई बार नज़र आता है। जैसे आंध्र प्रदेश के अंदर दो हज़ार दस में घटनाक्रम हुआ, और यहाँ पर अगर हम बात करते हैं एथिकल चैलेंजेस के अंदर तो ये मिसयूज़ की पॉसिबिलिटी रहती है। तो जब तक ये चीज़ें सॉर्ट आउट नहीं हो, चाहे मॉनेटरी डायमेंशंस को लेकर हो, एक्सपर्ट या इफेक्टिव स्टडी को लेकर हो, या ट्रीटमेंट का जो तरीका सेफ और इफेक्टिव हो, इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए जब भी माइक्रोब और डिजीज़ की बात होती है तो प्रॉपर मेडिकल इंटरवेंशन होना चाहिए। और जब तक हम एक्सपर्टाइज नहीं हो जाते इस तरह की चीज़ें अवॉइड की जा सकती है इंस्टीट्यूशनल स्ट्रक्चर और मैकेनिज्म के कॉन्टेक्स्ट में, राइट। दूसरा अगर हम बात करें आर्टिकल है डेंजरस ओवरहोल करके, इसराइल के अंदर एक कानून बना कि जुडिशरी जो बहुत ज़्यादा इंटरफेयर कर रही है, या उनको ये लगता है इसराइल की सरकार को कि जुडिशरी की जो जुडिशल रिव्यू की पावर है वो हम स्नैच कर रहे हैं कि भाई आप रिव्यू रिव्यू कुछ नहीं करेंगे, जो हम बोल रहे हैं वही करना है। तो इसराइल को क्या ये और वीक बना देगा, और इसराइल में क्या अथॉरिटेरियन या तानाशाह जैसी चीज़ें देखने को मिलेगी जिसमें जुडिशरी को अंडरमाइन किया गया। इसराइल के इस टाइम पे प्राइम मिनिस्टर है बेंजामिन नेतन्याहू, और इनके बारे में बताया जाता है कि ये क्योंकि कोलिशन के अंदर है, इसराइल में पिछले कुछ दिनों में कई बार इलेक्शन हो चुके हैं और उसमें से आने वाले टाइम में फिर से इलेक्शन हो सकते हैं। तो अपोजिशन ने वर्कआउट कर लिया तो वन साइडेड वोट पड़े, कोई दिक्कत नहीं। पिछले छः महीने से यहाँ पर प्रोटेस्ट चल रहा है, अभी भी प्रोटेस्ट है।
और सुप्रीम कोर्ट की एबिलिटी की गवर्नमेंट की जो अनरीजनेबल अनरीजनेबल डिसीजन हो, कोई भी डिसीजन हो, आप रिव्यू नहीं कर सकते, सरकार को चैलेंज नहीं कर सकते। यानी जो बैलेंस होना चाहिए गवर्नमेंट और जुडिशरी के बीच में वो नहीं देखने को मिल रहा है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो इनका ये मानना है, क्योंकि सरकार ये बोल रही है कि इसमें तो अनवांटेड जो है वो इंटरफेयर कर रही थी, जुडिशियल ओवररीच हो रहा था, इसलिए हमने ये कानून जो है वो लेकर आया। पावरफुल कॉन्स्टिट्यूशन है और गवर्नमेंट अंडर कंट्रोल, ये सारी चीज़ें हैं। लेकिन जब कोई पार्लियामेंट में एक लॉ बनता है और उसको जुडिशली रिव्यू ही नहीं कर सकते कि कानून बनना चाहिए नहीं बनना चाहिए, तब अपने आप में कई सारे चैलेंजेस भी आते हैं। इसके अंदर प्रोटेस्ट जो वर्कर्स के द्वारा, प्रोफेशनल और रिजर्विस्ट जो बैकबोन है इसराइल की मिलिट्री, उन सब के द्वारा है। और उनका कहीं ना कहीं ये एक्यूजेशन है कि बेंजामिन नेतन्याहू जो है वो ट्राई करे कि डेमोक्रेसी को ही अंडरमाइन कर दे। और क्योंकि इस पर्टिकुलर एरिया में, इसराइल वाले एरिया में या वेस्ट एशिया में केवल इसराइल ही अपने आप को डेमोक्रेटिक स्टेट बोलता है, और जब डेमोक्रेसी में आप ये चीज़ें करते हैं, सुप्रीम कोर्ट की पावर को आप रिस्ट्रिक्ट करते हैं, तो वो डिसीजन डेफिनेटली अनरीजनेबल सा नज़र आता है। जुडिशियल और पॉलिटिकल क्राइसिस यहाँ पर देखने को मिल रहा है। इसके अलावा मिडल ईस्ट की अपने आप को सिंगल डेमोक्रेसी बताता है, और जिस तरीके से कहीं ना कहीं एलिगेशन लगता है कि वेस्ट बैंक, जेरूसलम और आ, जो फ़िलिस्तीन के साथ इनका कंसर्न है, उन सब के बाद अगर आप बात करें तो किस तरह की डेमोक्रेसी है वो भी अपने आप में कहीं ना कहीं क्वेश्चन रेज करता है। इसके अलावा इज़राइल की अगर हम बात करते हैं, ये ऐसा नहीं कि पहली बार है, पहले भी इस तरह क्राइसिस है। और इज़राइल की इसको अगर हम बात करते हैं, ये चीज़ें जो है वो डेमोक्रेसी से इनको थियोक्रेसी की तरफ क्या शिफ्ट कर रही है कि रिलीजियसली ये अपने आप को बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्ट कर रहे हैं या ऑथोरिटेरियन थियोक्रेसी के अंदर बदल रही है। ऑथोरिटेरियन मतलब तानाशाह, थियोक्रेसी मतलब रिलीजियस लोगों के द्वारा पावर ग्रैब करना, राइट। तो ये चीज़ें हैं। देखो, एडिटोरियल जो होते हैं ये एक इंडिविजुअल राइटर के अपना एक ओपिनियंस होते हैं, तो कभी भी एडिटोरियल में जो लिखा गया है वो परम सत्य नहीं है, इन्होंने जो लिख दिया वही परम सत्य है। पढ़िए, समझिए, जो पॉइंट अच्छे लगे, चाहे वो क्रिटिसिज्म के लिए कोई वैलिड पॉइंट हो या फिर अच्छे पॉइंट्स हो, उनको पिक करिए और मेंस के आंसर राइटिंग में जो है वो इंसर्ट करिए। तो फिलहाल the Hindu newspaper analysis में इतना ही। Thank you, जय हिंद।